बारी बारिस का दौर शुरू हो चुका है करनाटका हो आंद्रप्रदेश हो तेलंगाना हो या हो तमिलाडू या हो आपका हात्रस दिखा दीजिए बारी बारिस का दौर एक बार फिट सुरू हो गया है अगर बात की या है मंडियों में उच्छाल की तो मंडियों में किसान साथियों इस समय पर बारी उच्छाल है तो नमस्कार किसान साथियों मैं हूँ सानु चोधरी और इस वक्त मैं मौझूद हूँ लाइव रिपोर्टिंग के मार्टियम से बारिस का भी तौर है आप खुद देख लिजे उससे पहले आपको ये पूरा अवगत कराना है कि ये जो बारिस है वो जनपद हात्रस में आग की बरवाद हो चुके हैं ऐसे मैं मंडियों में आलू का उच्छाल मार रहा है यानि कि आलू में बहुत तेजी देखी जा रही है और इस तेजी का असर कोल्ड में नहीं है क्योंकि कोल्ड में शोर पैदा हो गए हैं कोल्ड के जो व्यापरियां वो किसानों को आलू के सही दाम नहीं नहीं देना चाहते हैं जब कोई इससे कहता है तो उससे लड़ाई जगड़े पर उतार हो जाते हैं तो आज सबसे पहले मैं आपको आलू भाव दिखा देता हूं बारिस का भी यहां पर आपको सीधा दोर दिख रहा होगा और थोड़ा पनारे के उभी कर दीज और यहां पर आप देख लीजिए यह बारिस आपके सामने हैं और मैं चाहता हूं कि सबी लोग इस बारिस का लुटफ लें और अपने जो आलू के बड़े हुए हैं और मैं व्यापारियों से भी निवेदन करना चाहूंगा जो मंडियों में रेट चल लाएं उसे अपना काड़ा अपना कमिजन काटके किसानों को दीजिए क्योंकि अब जो है आप कितना भी जुटला लें लेकिन 14 चोड़ने वाला नहीं है तावे के साथ कर रहा है आलू 1200 और प्रती पैकेज 50 kg जो होता है उससे पार विखेगा क्योंकि बारिस का जो दौर है वो किसानों के लि सूर्या की बात करें तो 1200 रुपे प्रती पैकेट हो चुका है चिपसोना की बात करें तो 900 पे चातर रुपे प्रती पैकेट का चला है 3767 बात करें तो शाठे आठ्स रुपे लेकर 940 रुपे तक के यहां पर बाव चले हैं गुजरात के एलार की बात करें तो एक एजर रुपे प्रती पैकेट डायमंड पंजाब की बात करें तो 800 रुपे से लेकर एक एजर रुपे प्रती पैकेट एलार पंजाब की बात करें तो 800 रुपे प्रती पैकेट अब बात कर लेता हैं जहां पर बारी बारी सवाई मचाय हुए हसान परवाद है चिकमंगलुरु परवाद है मंजरी परवाद है बेलगावी परवाद है यानि कि जो आप यह मंजर यहां पर देख रहे हैं हात्रस के साधावाद में यही मंजर जो है आप जो है दच्छन भा किलो तक के दाम प्रेट चल लें आलू के तो इसमें बाड़ा जो है 6 रुपे किलो का प्रतिक लोगा लगता है यहां पर मैं आपको इस फर्स्ट कर दूँ अब बात कर लेते हैं बैंगलोर मंडी की तो बैंगलोर में 22 रुपे किलो से लेकर 28 रुपे किलो का आज बाव चला ह बीस्ते 22 रुपे पुना 19 रुपे से लेकर 22 रुपे किलो तक पुना एहमदाबाद की बात करें तो 19 रुपे किलो से लेकर 24 रुपे किलो बोवनेश्वर की बात करें तो 18 रुपे किलो से लेकर 25 रुपे किलो राची 21 रुपे किलो से लेकर 24 रुपे किलो पॉलकाता 14 रु लेकर 16 Rs. 70, ईंदर की बात करें 24 Rs. 80, humor के इंडों जौदपूर की बात करें 15 रुपे चले कर 15 кус, 90 रुपे किलो, क्वालियर की बात करें 12 किलों से पारी 1 र्यूपे किलों तक कर यह दाम चल रहे हैं जयेपूर की बात कर लेता हैं 12 तो बारिस है ना यह आप लोगों के लिए वर्दान सावित होने वाली है मैं दावे के साथ कह रहा हूं आलू आपका बाराश जोरपे प्रती पैकेट ही बिखेगा क्योंकि दच्छन वारत पूरी तरीके से तबाए कोल्ड इस्टोरे में जो अलू रखा हुआ है उसके दाम बढ़ने वाले हैं चाहें वो दागी हो चाहें लूज हो चाहें कैसा भी हो क्योंकि मांग और आपूर्ती वो सारा कुछ करा देती है जो नहीं होना चाहते तो आप खुद देख लिए यह यह यहां पर तो भारी है लेकर बीवीसी का वाली बारिस तो आप न्यूस चैनलों से नए यूट्यूबरों को दे रहा है इस वह यह से चैनल बंदना हो जाए हम आपको उसकी नहीं दिखा सकते लेकिन मैं आपको एक बात दा दूं एंडी टीव इंडिया टीवी नाइन बारतवर्स यह आज तक सब कर देख लीजे हालत बयाव हो है करना टका कि आपने अमर मन्डी में वह देने का प्रयास कीजिए ऐसा मत कीजिए किनका सोचन हो इन्हें पूरी तरीके से संतुर्ष्ट कीजिए जो बारिस का जो असर है वह मंडियों में उसका पूरा वो तो रहना चाहिए और जैपूर की बात करनें तो जैपूर और यहां पर भी कमोबैस यह पह सबसे सठी सूचना और खबर चाहिए तो आप किसान भाई सौनु चौदरी को सब्सक्राइब करें सभी दोस्तों के साथ शेयर करें दावा नहीं दावे 100% के साथ कह रहा हूं कैसा भी यालू हो 1200 पर प्रति पैकेट पार होने वाला है ज्यान रखिएगा और जो यह कहता है कि यह मरवाने का काम करेगा तो वो अपना फूत्रड़ा मूँ बंद रखें और उनसे तो मैं उस दिन बात करूँगा जब 1200 पर प्रति पैकेट तुरास होगा कोल्ड इस्टोरे दीजे और अभी साब सामने आने वाला है देखिएगा जबाप कालू उडान वरने वाला है तो चलिए अब बोली देख लेता है लगती है कर नहीं बाके बात करते हैं लगते कोई परजाशनी लेकिसानों से जरूर बात करें चार पांच शार्वादा पंज़ा सोला सब्सक अभी कुछ समय पहले जानकारी मिली है कि अपते वर्थे लगवाद जो है लच्छन में बारेस अच्छी है और उस बारेस का वेनिवेट हमारे लोगों को मिलेगा हमारे यह को लिश्टोरों के दाम कुछ तो आज भी बड़ें और मेरे अनुमान से कुछ लोगों पता रहे हैं कि एक यह अरब केगा कुछ बोल रहे हैं बारेस होगेगा मेरे अनुमान से जैसे बारेस महां पर इस तेजी से है तो इसे हिसाब से कम से कम 14 15 पर पैकट बेंगनी चाहिए और और अभी जैसे बोलते हैं आने वाली वदल है चेकम अंगर हुआ है बेलवाब हुआ है और और उससे आगे फिर पंजाब की है पंजाब भी ऐसी मतलब नहीं लिख रही है ज्यादा के मजबूत वजलो वह भी डीली है अभी थोड़ी होती लगी है और पंदर अविस से बरसात हुई तो काफिया के नुकसान जाएगा तो हमारे यहां पैनिविट मिलीगा इस समय पर जातर वारत में अच्छी वारत में अच्छी वारत है और उसका वेनिविट हमारे चेत्रों मिलीगा इस हिसाब से वारत महां लगातार बरस्ती रही तो आलू चौसा पंदर असरों पैगट बेगेगा हाँ यह 90 परसंट खतम मान लो 10 परसंट का कोई मैत तो नहीं है आगामी फसल जो है ऐसी कोई खास नहीं आ रही है तो इस हिसाब से आलू का रेट अच्छा मिलेगा क्या लग रहा है आपको जो जच्छन भारत के जादा तर राज्जियों में भारी बारिस हो रही है आम बर्वाद हो रही है ज्यादा सब्सद्धियां है आलू की जो पसले ज़ए मंदीर है चिक मंगलू रूरू है यह पूरी तरीक्वे से बर्वाद है क्या कहना चाहेंगे क्या अलू बढ़ेंगे कर नहीं बढ़ेंगे अलू बढ़ेंगो कम चीकम बारस हो अब मांते हैं आप बिल्कुल यह तो बात आपने मूंगी लेली जाये हैं और पाकिस्तान हो जाना चाहिए है अब बारास हो जाएगा नाइक नागा पर आखरी सरकार हुई जागो तो आपकिस्तान कुछ रूट को है पाकिस्तान जाएगी बिल्कुल जागो तो हम कह रहे हैं का गारंटी तो पाकिस्तान जाओ अब यह जो आपका बारिस हो रही है अब कितना असर देखने कितने दिन बाद आजाएगा आलू आपका बारिस हो रही है और उसका जो इफेक्ट कहां तक आप देख रहे हैं कितना चला जा सकता है आलू का दाम दो यार रुपे पैकट हो सकता है जी यह तो आप एकिस और हो हुए गई लोग तो बारेस हो चौद तक की जा रहे हैं नहीं दो यारत नुश्चित है कैसे बारेस की वह जए से बाहरब साफ में जैसे बोड़ है लोग बारेस हो रही है उसकी वह जालू पैसर पढ़ेगा भारा विजाई होगी आलू तो नस्ट ही होगा वहां पर फासल नस्ट होगी पूरी तरीके से हां लेना ही है और नहीं हुआ तो नहीं हुआ तो भूभी देखा है और क्या क्या कहना यह चाहिए बहिया कि जो बार्स के इसाब से और जो मंडियों का जो फसल बरबाद हुई है बहार तो उससे आंकड़ा बनता है कि जो आलू आट सरभी का विख्रा था उन्हों सरभी साड़ी नो सरभी का विखना चाहिए अब उम्मीद बन रही है कि आल किशान को मीठा मों हो जाएगा किशान का कुछ लाब मिल सकता है और यह दक्षिन वारत में बैंगलोर और इजात बार साथ हो रही है नहां वहां फसल पिट्शु की है खतम हो गई जो बेल गावी अशन वगरा इस अब अब उम्मीद है अब कितने दिनवार आप देख रहे हैं कि इस पर करेंट आलू पर आ जाए है कितने आलू पर एक और 1,000 वारत हैं नीचे तो रहना नहीं और फर्मास्यां वारत है बारत है चज़स्क जाना हैं उनलतों सकता है करन। यह बात जो आजी आंखड़े मिले हैं उसके हिसाब से आलू बारे से और चौदे बारे से तो बिकना है कोई बड़ी बात नहीं है किसानों के लिए किसानों से यह कि एक हपता में अपना माल निकालना इस्टाट कर दें अब माल अच्छा विकेगा को किसान का एक हफ्ते के बाद निकालना चाहिए उसके बाद एक हफ्ते के बाद चांस हैं और उसके से से अपनी अपनी बात रखिया यह किसानों का अपना वक्त भी हो सकता है लेकिन उम्बिद हैं पूरी तरीके से साथ में आसमान पर हैं और होनी भी चाहिए क्योंकि दच्छन भारत के ज्यादा तर इलाकों में बेलगावी हो हसन हो चिकमंगलूर हो या पूना हो या मंजिरी हो कॉलर हो डिम्बिम हो जो नीलगरी की पाड़ियों में तमिलाड के इलाके में होती है यहां पर बीते लगों में बीते क्या मैं आपको बताई देता हूँ तीन से चार दिन लगातार बारिस हो रही है और आज भी बारिस का सितम है आप टीवी में देखिए कहीं पर भी देखिए आख़वारों में देखिए आपको इस्तिति इस परश्टरिय है लगबग 90% तक फसलें बरबाद हो चुके हैं अब बची 10% 10% मैंसे दागी भी होगा सड़ा हुआ भी होगा तो मैं 3-4% फसल बची अब आप आँक न लगा स अचा है लेकिन इतना कंफर्म है कि इतने आलू रेट पर जा सकता है तो ऐसे मैं दागी वागी जितना भी आलू है मांग वो सारा कुछ करा देगी निवेदन आपसे मेरा यही रहेगा हर रेट लेते हुए आलू की निकासी करते रहें वो आपकी अलग मनसा है कि आप जो है आलू की निकासी बरकरार करते रहें निकासी अगर रुकी तो कहीं न कहीं आप लोगों को एफेक्ट दे सकती है लेकिन बारिस जो हुई है दक्षिन वारतिया करना टका है और इधर इलाकों में तो यहां पर इसका बेनिपिट भी आपको एक हफते के अंदर नजर आ जाए